मुबारक हो, होटल का मालिक बनने के लिए और बिजनस के दुनिया में अपना पहला कदम उठाने के लिए हम चल्दी ही मिलेंगे ये मेसेज देख होटल के हॉल में मैनेजर के साथ खड़ा शिकर मानो अपने आप से ही बड़़ाने लगा इसे ये बात कैसे पता चली? जब डील बंद दर्वाजे के पीछे हुई तो उसे लीग किस ने किया होगा? शिकर को इस हाल में देख मैनेजर बोला, क्या बात है शिकर सर, आप अचानक से शिकर ने मैनेजर की बात सुनते हुए भी अनसुनी करते उसका पूरा ध्यान फोन पे ही था तब ही फोन पर आये एक और मैसेज पर उसकी नजर पड़ी बैंक से आये इस दूसरे मैसेज में शिकर के अकाउंट से पैसे कटने की बात लिखी हुई थी जिसे शिकर देखकर समझ गया कि हो ना हो पर जब भी मैं बैंक अकाउंट से कोई भी ट्रांजेक्शन करता हूँ तो खबर और शुप चिन तक को पहुँच ही जाती है ये बात समझ आते ही शिकर ने चैन की सांस ली और मैनेजर को बाई कहते हुए अपने कॉलिज के लिए निकल गया शिकर अपने लिए एक पैन खरीदने रास्ते में बस एक स्टेशनरी की दुकान पर रुका इतने दिनों से उसने अपने लिए एक पैन तक नहीं खरीदा था बस दूसरों से मांगते हुए अपना गुजारा कर रहा था शिकर क्लास में जैसे ही गुजा बाकी स्टूडेंट्स आपस में फस्वसाते हुए हसने लगे शिकर सब को नजरंदास करते हुए अपनी कुरसी की ओड जा ही राथ था कि अंकुष उसे सामने से रोग देता है और बोलता है सारी प्रो कल सेलफीज लेते लेते हम कब वहां से कहीं दूर निकल गए पता ही नहीं चला वैसे तुम वहां से कैसे निकले पैसे तो होंगे नहीं तुमारे पास फिर रात भर वहां बरतन मांजे या फिर बिना पैसे दिये ही भागा है अंकुष के इस बात को सुन आस पास सभी ने फस्वसाना छोड़ कर खुल कर शिकर पर हसना शुरू कर दिया शिकर ने सब नोटिस करते हुए अंकुष को बड़े ही प्यार से जवाब दिया फो एक्चली मैंने होटल ही खरीद लिया फिर किसे ने मुझसे खाने के पैसे मांगे ही नहीं और फिर बड़े ही स्वैक के साथ अपनी जगह पर बैठ गया अंकुष ने जोर से हसते हुए पूछा तुहू और होटल खरीदेगा जिसके उस होटल के बॉस से बात करने तक की हैसित नहीं है वो होटल खरीदने की बात कर रहा है यारे इतनी बड़ी बड़ी तो मैं भी नहीं फेकता वैसे जिस दिन तुने उस होटल को खरीद कर दिखा दिया न उस दिन मैं अपनी पैंट उतार कर तुझे सिल्यूट करूँगा कि जहाँ पना तुस्सी ग्रेट हो तौफा कबूल करो शिखर ने बस एक हलकी सी मुस्कान दी और अपनी सीट पर बैठ कया तभी अनन्या भागते हुए क्लासरूम में खुसी और सीधा जाके शिखर के गले लगते हुए उससे बार-बार थेंक्यू कहने लगी ये देख पूरी क्लास में मानो संसनी सी फैल गई शिखर का दिल भी जोरों से धड़कने लगा अनन्या को अपने इतने करीब पाकर देख शिखर के करीब आने की कोशिश कर रहा था चैलेसी के मारे लाल बिला होने लगा शिखर अनन्या एक दूसरे से अलग होते हैं और अंखुष ने अनन्या से पूछा आखिर इसने ऐसा भी क्या कर दिया अनन्या शिखर की आँखों में आँखे डालते हुए बोली मेरे पापा पैंक्रप्ट होने की कगार पर ही थे ये शिखर नोंने बचा लिया तुमने होटल खरीद कर मानो एक पल में हमारी सारी मुसीबते दूर कर दी शिखर भी ये सुनकर चौक गया था कि कल जिस होटल को उसने खरीदा वो अनन्या के ही पिता का था अंकुष और बाकी सब भी ये सुन चौक पड़े शिखर को भी जमज नहीं आ रहा था कि क्या जवाब दे वो बस अपनी नजरे फेड़ते हुए बोला मैंने तुमारे पापा के लिए नहीं किया इसके पीछे मेरा अपना भी selfish reason था मौका देख अंकुष अपनी कुरसी पर वापस बैठ ही रहा था कि तभी शिखर उसे पीछे से आवाज लगाते हुए बोला थोड़ी देर पहले तुम सब के सामने कुछ बोल रहे थे अगर मैंने सच में होटल खरीद लिया तो तुम क्या करोगे अंकुष बात को टालते हुए कहने लगा अरे वो वो तुम्हे बस मजाग कर रहा था ना जाने मेरी बाते सच क्यों माल लेते हो तुम जो स्टूडेंट्स थोड़ी देर पहले शिखर का मजाक उड़ा रहे थे अब अचानक उनकी आँखों में उसके लिए रिस्पेक्ट जाग गई थी कॉलिज के बाद शिखर टेक्सी में होटल पहुँचा और सीधा फिलिप से मिलने गया फिलिप ने भी शिखर को इस वक्त यहां देख कर पूछा यहां बार-बार टेक्स्ट मेसेज भेज परिशान कर रहा है फिलिप नमबर लेते हुए बोला शिखर सार आप बिलकुल भी चिंता मत करो ऐसे फ्रॉड केसेज मैंने बहुत देखें मेरे साथ भी होते रहते बस मुझे दो दिन का टाइम दीजिए पता लगाना तो क्या मैं इसे आपके सामने लाकर खड़ा कर दूँगा फिलिप के इस आशवासन से शिखर के चहरे पर एक मुस्कान आ गई और उसने मनी मन सोचा बस दो दिन और फिर पता लग जाएगा कि आखिर कौन है ये शुपचिन तक शिखर ने फिलिप को धन्यवाद करते हुए पूछा वैसे एक बात तो मैं पूछना ही भूल गया क्या इस होटल में कोई कमरा खाली होगा मैं भी यही शिफ्ट होने का सोच रहा हूँ फिलिप हसते हुए बोला ये पूरा होटल आपका ही है आप जिस मर्जी उस कमरे में रुक सकते हैं मैं अभी मैनेजर को बोल कर आपके लिए होटल के सबचे खूब सुरत कमरे का इंतजाम करवाता हूँ अगर आपका सामान कही रखा हुआ है तो ये बता दे मैं ड्राइवर को भेज के वो भी मंगबा लूँगा मेरा जितना भी इस दुनिया में अपना कहने को है वो सब मेरी स्पीट पे टंगे बैग में है इसके अलावा मेरे पास और कोई सामान नहीं ये बोल्ट शिकर यहां से निकल गया और फिलिप उसे अचरज भरी नजरों से देखता रह गया देखती देखते उस आलेशान कमरे में कब दो दिन बीथ गए शिकर को पता है नहीं चला शिकर को जब दो दिन तक फिलिप से उस नंबर के बारे में कोई जानकरी ना मिली तो वो खुद पता करने फिलिप के स्वीट पहुँच गया पर फिलिप के पास कहने को बस इतना ही था मैंने अपने सबसे भरोसे मंद आदमी को लगाया था इस काम पर मगर उसे भी कोई एड्रेस या डीटियल नहीं मिल पाई क्योंकि जिसके नाम पर ये नंबर है वो इंसान तो एक्जिस्ट ही नहीं करता किसी जाली आईडी से ये नंबर लिया गया है शिकर ये सुनके थोड़ा डिसपॉइंट हुआ जब दो दिनों तक आपका कोई जवाब नहीं आया था इतना तो मैं भी समझ गया था कि शायद यही हुआ होगा मगर फिर भी आपने जो भी किया मेरे लिए उसके लिए आपका धन्यवाद फिलिप ने जवाब दिया आपने मेरी मदद मागी थी मुसीबत के वक्त अब आगे भी कभी मैं आपके किसी काम आ सकूँ तो ज़रूर बताईएगा शिकर मुड़ कर अपने कमरे की ओर जा ही रहा था कि फिर उसके फोन पर एक टेक्स्ट नोटिफिकेशन आया मुझसे मिलना है तो पहले बता देते इतना सब करने की क्या जरूरत थी शाम ढलने के बाद मैं तुम्हारा बाहर इंतजार करूँगी शिकर ने कसकर अपने फोन को पकड़ते हुए सोचा आखिर कैसे ये हमेशा मुझसे एक कदम आगे ही रहते हैं और आज अचानक से मिलने को कैसे राजी हो गए जरूर कोई शेडी धंदा करना शुरू कर दिया इसने वरना जिसके पास खाने तक को पैसे नहीं होते थे उसने इतना बड़ा होटल आकिर कैसे खरीद लिया अगले दिन कॉलेज में सब इसी गौसिप में लगे होए थे अंकुष बोला मुझे पता है कौन सा दो नंबर ही धंदा करता होगा ये इस एरिया में शिकर रहता है वहां मेरी हाउसमेट भी रहती है सुना एक काफी लड़के ड्रग्स बेच के फटावट पैसे कमा लेते हैं इसने भी यही किया होगा या सच में शिकर अब ऐसे काम करने लगा है सब आपस में फस्वसाने लगे तब ही उनमें से एक बोला अब वो ड्रग्स बेची रहा है तो हम भी उसके कस्टमर बन जाए दोस्त होने के नाते सस्ते में भी दे देगा हमें ये सुन दूसरा लड़का बोला मागर अंकुष ने जैसे सब के सामने उसका मजाक उड़ाया उसके बाद क्या वो हमें ड्रग्स देगा भी अंकुष ने कहा क्यों नहीं देगा खटिया ना खड़ी कर दू में उसकी अगर देने से मना किया तो शिकर अभी क्लास में गुशा ही था इस अपकी नजरें उस पर जाटिकी एक टाइम था जब उसके होने ना होने से किसी को कोई फरक नहीं पड़ता था और आज उसके आते ही बहुत लोगों की आँखों में एक डर सा चा गया था शिकर अपनी सीट पर जाके जैसे ही बैठा सभी अंकुष को उससे बात करने का इशारा करते फिर से टेक्स्ट नोटिफिकेशन से शिकर को लगा कि कहीं न कहीं उनका ही तो कोई मेसेज नहीं है पर टेक्स्ट फिलिप का था जिसे पढ़ते ही शिकर तुरंत उठ खड़ा हुआ शिकर के सामने अंकुष आकर बोला कुछ बात करनी है तुछ से मगर शिकर ने बस इतना कहा समय नहीं है मेरे पास अभी तुमान लिए बात में बात करेंगे और भागने लगा ये सोचते हुए कि जल्द से जल्द उसे होटल पहुँचना है शिकर जैसे ही होटल पहुचता है फिलिप ने उससे पूछा शिकर सर मैंने कहा था जरूरी बात है फिर आपको आने में इतनी देर क्यों हो गई शिकर बोला टैक्सी मिलने में समय लग गया फिलिप चौकते हुए बोला शिकर सर आप करोड़ पती होते हुए भी टैक्सी से क्यों आ रहे थे अगर आपकी कार खराब है तो मैं अपनी कार भिजवा देता आपके लिए शिकर ने जवाब दिया मेरे पास कोई कार नहीं क्या बात थी जिसके लिए आपने मुझे यहां बुलाया शिकर को पूरी बात समझाते हुए फिलिप बोला उतरसल खल रात हमने अपने एक शेफ को काम से निकाल दिया था और जाते हुए उसना कुछ महमानों का रात का खाना खराब कर दिया था अब उसब के सब अपने आगे की बुकिंग कैंसल करके होटल छोड़की जाना चाते है अगर ऐसा हुआ तो हमारा आप काफी लॉस होगा मैंने बात की कोशिश तो की मगर कोई मानने को तयार नहीं शिकर तुरंद बूल पड़ा क्या आपने अभी तक उनके बिल पे कोई डिसकाउंट दिया उनको मनाने के लिए जवाब में फिलिप ने बताया सर ऐसा डिसेजन तो आप ही ले सकते हैं ना बॉस होने के नाते अब मैं थोड़ी ना बॉस हूँ होटल बिकने के बाद वैसे भी मेरा यहां रहना सही नहीं है मगर इस होटल से एक अलगी लगाव है मुझे उमीद है मेरा यहां रहना और होटल के मामलों में बात करना आपको बुरा ना लग रहा हो शेगर ने फिलिप की आँखों में आँखे डाल समझाया ये होटल जितना मेरा है उतना आपका भी है आज के बाद होटल के फेवर में कोई भी फैसला लेना हो तो आपको मेरी पर्मिशन की जुरूत नहीं आप खुद से भी फैसला कर सकते हैं इतना हक है आपका और रही बाद इस क्राइसिस की मैं अभी जागर खुद सबसे माफी मांगते हुए उन्हें रोकने की कोशिश करता हूँ शिकर ने जैसे ही बोलना खत्म किया पीछे से एक प्यारी सी आवाज आई ऐसे खाली आज जाओगे सब को मनाने शिकर सर शिकर ने मुड़कर देखा तो अनन्या पीछे ही खड़ी थी शिकर ने सवाल किया तो फिर अनन्या शिकर का हाथ पकड़ बोली मैं बताती हूँ और अपने पिता की पर्मिशन लेते हुए शिकर का हाथ पकड़ उसे अपने साथ कमरे के बाहर ले गई शिकर का दिल भी अनन्या के चूने से जोरों से धड़कने लगा था और वो बिना कुछ बोले अनन्या के साथ चला गया आखिर कैसे बचाएगा शिकर अपने होटल की इज़त क्या चल रहा था अनन्या के दिमाग में और वो कहां ले जा रही थी शिकर को अपने साथ और आज जब शुक्चिन तक से मिलेगा शिकर तो कौन से सच निकल कर सामने आएंगे जानने के लिए सुनते रहिए Millionaire Delivery Boy सिर्फ Pocket FM पर